दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे खुश होंगे वेलकम टू माई न्यू लोग और ये दिन है संडे का साम का टाइम है उस दिन पापाजी का जो सराथ था उस दिन वाले दिन तो यहां साम के टाइम बैठे हैं सभी अपना दोपैर का तो खना- कर रहे थे फिर मैं भी आगे कि या लसारा तो फिर यहां मैं चली गई थी चाय बनाने के लिए और इशू को लग रही है कि मुझे जाना है उदर उसको लगी हुई मैं क्या करेगी यहां पर खेल ले तो वह रूई नहीं आई ना तो उसका तो मन लगता ही नहीं बिल्कुल पी तो attached भी उसको यूही कह रही ही कि फिर यहां पर हम क्या करेंगे तो मेरे पास रहले मैं चलूंगी खल लूंगी कल मेरे साथ चलना लेगी मुऊ सको लग रही ही कि नहीं कल तो भी मुझे इस खेल भी पर बहजी भी बेज दो तो यहां बस वहाई सुबह सभीर पह र तो बस यह देखें बवाजी बैठी है अपना बाते ही करते रहते हैं इदर उदर की इतने दिन में मिली है और जब क्रिष्णा वतना तब आई थी और क्रिष्णा चार साल का हो गया तो मतलब चार साल बाद आई है तो काफी दिन हो जा जब मिले हुए तो यह तो जब आरू आई थी तब भी आई थी लेकिन जब गाओ में आई थी मैं तो थी इनके पास उन से मिली थी वहाँ पर मैं जब आरू आ रही थी तो बस यह अपना इधर दे के बुआ बेटे की बात चल वी है बुआ बतीज्य की अपना और मैं रीशू अपना लग रहे हैं चाय पीने में क्योंकि मैं ज़्यादा बीजी हो रहे हैं दो नोई बात तो मैं तो यहाँ चाय वागिरा पीने के बाद बस फिर मैंने बरतन वागिरा भी पड़ेते खाने के दो पैर के यह और वो करे हैं और इधर आप देख रहे होंगे इशू की चल दी है सफाई पैसा सुबह जाड़ करी आज लेकिन एशू कह रही है कि मम्मी मुझे दुवारा फिर करना है जाड़ू पच्चा तो वो लगी हुई है करने में आज उनका सफाई अभ्यान चल रहा है हसल में उनकी ओनलाइन क्लास हुई थी स्कूल आज जैसा एक अक्टूबर वाले दिन तो मैडम ने उनसे व पड़ा भी क्या लगाएगी कहीर नहीं मैं चल कपड़ा खुड़ा मारके ऐसा ही बना ले वीडियो प्यारी नहीं मुझे तो जाड़ू पच्चा करना हूँ इसे ना सोग लगता है यह काम कर चोटे बच्चों को लगता ही है तो मैं कहब रही मनंका बार बार लगा लगा चोक में, बाद में कमरे तो सापी पड़े, कहा रही नहीं ममी मताज सारे कुई लगाँगी, तो मकचल लगा ले, तो लग गी है यह अपना जाडू लगाने में, जाडू लगाने के बाद भी रही है, पुच्छा भी लगाएगी, और बस लग रही है, और गुड़ू की साय चल गी थी क्लास इस Public हो चुकि थी Online क्लास तो बस अभाइद करेगी पूरे सब्सक्राइड नहीं ऑर अगर के देना कुछ काम करने के लिए तो तब नहीं करते हैं अगर टीचर चाहे कुछ भी काम कर देगी बच्चों को करने के वह फटापट में कर लेते हैं उसे नहीं छोड़ते बिलकुल भी और इशु और गुड्डु का हमेशा यही रहती है कि मैडम जो कहती है उसे में हमेशा घर वाले कहरें उसे करो ना करो लेकिन जब भी मैडम कुछ भी काम कहें कुछ और यह देखें इधर गुड्डु की क्लास हो चुकी थी अब वह कर रही है क्लीनिंग उसको भी ऐसे वीडिया बनानी थी बेजनी थी मैडम के पास तो मैडम ने उसको बोला था तो उसने भी पूरे घर की कर दिया डेस्टिंग तो दोनों बैनों ने आज संबाल लिया है स अब ही अगले दिन हैं यहां पे देखें मैं धोरी कुपड़े काफी सारे हो रहे हैं आपको पता ही जब गाउं में साय थे बहुत जदा कपड़ थे तो कदूलगे हैं जितने सुबह सनास्ता वगेरा बनाया दूलगे थे काफी सारे कपड़े अब उसके बाद बस फिर मैं इनको आगी निचोडने के लिए और निचोडने में भी टाइम ही लगेगा बस मैंने कपड़ों का बाद में करूंगी क्योंकि धेर लगया हुआ था और यहां पर बस मैं अपना निचोडती रहूंगी आंटी भी आगी थी आंटी बरतन वगेरा कर रही थी तो मैं निचोड लूँगी और बीच-बीच में मै अपना डालती रहेंगी तो बस काम का तो पता यहां आपको ऐसा ही हो जाता है बहागा जी आपना तीए टी-वी देख रही है और इसके बापा अपना काम कर रहे है और बच्चे सायद गए वे हैं स्कूल तो यहां पर देखे जी लगे हुए हैं बस अपने काम पर फटा पट यह ऐसे ही हो जाता है सारे काम यह निया की भाई हर काम को समय तो लगता ही है करने में थोड़ा जैसर डेली रोज का हो जाता है तो थोड़ा कम समय लगता है और और अब देखे ड्रायर होगे सारा कुछ क्योंकि एक डेड़ घंटा लग गया नको एक घंटा तो लगी गया निचोड़ने में ड्रायर करने में फिर मैं आगी थी उपर और बस अब सारे कपड़े फैला दूँगी सूख जाएंगे सारे तो फैल लेंगे निए एक साथ आ और यह मतलब गाओं में सा आके जब मैंने कपड़े दोएते ना वो वाले आईए और यहां पर बस उसके बाद अपना जितने फैल लगे दूबारा फैला दूँगी क्योंकि टाइम जादे तो लगने का निए सूखने में एक दो गंटे में सारे सूख के तैयार हो कि अधिया देखे जी मैंने कपड़े फैला दिया काफी सारे पूरे तार भरगे दर रिलिंग पर डाल दिया और इधर भी है दो तार लेकिन अभी रह रहे हैं कपड़े बस उना मैं भी नी फैला ती यह उतारूंगी तब फैला दूगी फिर रिलिंग पर डालूं कहां तक डालूं सारे आएंगे तो यह सूख जाएंगे तब जाके फिर मैं दूसरे डालूंगी फिर रख देखती हूं निचे कुर्सी पर बस चलती हूं निचे दूपोरी ते और यह अब हैं देखिए क्लीनिंग का काफ कपड़े में फैलाया ह हूं और यह वीडियो आपको मिलेगी आज यह मेरे से वीडियो निए बनी अगर आपको बताओं तो यह मेरी दो तीन दिन की खट्टी हो रही है तो वही मैंने छोट छोटे इसके किलिप बने हुए थे तो वह मैंने आपके साथ सेयर कर ली फिर डालती नहीं फिर आप सब बोलते होगी क्यों नहीं डाली तो मेरे पास यह थी मैंने सोचे चलो यह आपके साथ सेयर कर देती हूं तो यहां पर जब कर सुबह जो वीडियो आपने देखी थी मेरा कपड़े वगेरा दूल गे थे अब उसके बाद मैं करने लगी हूं क्लीनी यह दो अक्टूबर वाले दिन का दिन है और सुबही मेरी मौन्टी वगेरा साफ हो चुकी थी सारी अच्छे से मैंने सेटिंग कर दी थी तो मैंने वहां पर धोया नहीं था मैंने इसलिए दोया था मैं काभी सुबही सुबही सारे को गिल्ला हो जाएगा तब आंटी आएगी तब मुझे कपड़े दोने थे और मकबाद में अराम से दोलेंगे सुबही फिर इसमें लग जाओ तो और काम में फिर लेट हो जाते हैं तो आंटी आगी थी आंटी ने बरतन वगेरा कर लिये थे तो यह मैं मौन्टी में धोरी थी और इधर बस आंटी पोड़िया धोने लगी है तो एक बार त कुड़े की वालती रखते हैं तो थोड़ा से जादा गंदा हो जाता है तो इस वज़े से मैं थोड़ा से सरफ वगेरा डालके अच्छे सरगण के मार देती हूं दोरी धर यह जो कुई है इस पर से भी मैंने समान उठा दिया था सारा पहला ही मैंकर पानी डलेगा और कि जो छोटे वाले दामाद हैं उनके ना उनको चोट लगी एक्सिडेंट हो गया तो कई दिन तो यह जब मैं नहीं थी यहां पर आई भी नहीं थी कई दिन तो मेरे सामने भी एक दिन नहीं आई और अब भी जैसा आती है तो थोड़ा जल्दी से मैं फिर इन वहां भी जा लेक्टर है बहुत जादा ओपरेसन वगेरा भी होगा तो इस वज़ास ना ऑन्ती बहुत ज़्यादा परिषानसी रहती है अजकल तो मैं यह अपने जैसे ही समझते है वह सब दुख जैसा अपना दुख है ऐसा ही दूसरे का है तो मैं ज्यादा तर कोशिज करती हूं जित तो यहां पे बस उन्होंने सरफ डाल दिया था पहले मैंने पोड़ियों पे दो दिया अच्छे सब परसला के दुबारा तो इधर इन्होंने डाल दिया मकला मैं मार दूंगी जाड़ू जुक्के क्योंकि इन से पिर काम नहीं होता जाड़ू से मतलब रगण सी कहा है सरफ तो इन्होंने डाल दिया मकला मैं धो दूंगी जब से में गाउस आई अच्छे से मतलब पोच्चा मगेरा तो लगाया था लेकिन बहुत अच्छे से क्लीमिंग नहीं हुई थी दो दा का जैसा हो जावे तो उधर मैंने मार दिया अच्छे और वाइपर से भी पोच्चा भी मारती है क्या गाइपर मार देती है तो इतर मैं रगड़ कं़्या ग्ण सब्सक्राइल पत्रेी में दोने अक्र से जाड़ दी बाद और अन्ति कमार गए वाइपर और मैं जाड़ से धोके अच्छे से कर दूंग्यक् il देखो काम तो काम तो इनका तो इया नहीं है .व स्टूख मेंक दूसरे का साथ दे Na बहुत जरूरी है वैस liberalentlich में जरूर कर देना है .वैसा किसी की मतलब फ्रम करो नहीं लेकिन दुख माया है but जरूर करने चाहिए तँ मैं अब रोज जीया से करती हैं आदातर में बरतन वगेरा भी अपने आप कर लेती हूं, वका नहीं में परेशान रहती है, वका फिर कुछ दिक्कत भी रहती है उनको, और मैं कोई बात नहीं भाई देखो, वे हमारी हेल्प करती है, तो हमें भी इनकी हेल्प करनी चाहिए, तो मैं बस करवा दूंगी सारा. तब धूंगी सारी होच लिए क्योंकि है सारा काम मेरा सुबह का कंप्लीट हो गया मतलब मॉर्णिंग रूटीन अब तो मैं दुपैर काई करूंगी और यहां सी आ गए थे निरज भाया बौह जी को लेने के लिए तो बौह जी हो गई है तयार आज उधर जाने के लिए क्योंकि दो तीन दिन होगे बौह जी अपने आप ही कहले थी कि पास था तो कम से कम यह रोज ही चले जाते थे इधर उधर आज यहां रहे लिए अगले दिन वाले किन अब दूर है फिर उनसे इतना जाया आया बिंजत तब लही चाहिए इस कुटी पर भी जो कह रही थी कि मैं तो बस लगा था दो तीन दिन इधर रहे लूँगी दो तीन दिन उधर रहे लूँगी तो यहां बस मैं जा रही है और मैंने उनके पैर दबा दिया मैं बस जा रही है अब हम इनको करेंगे बाए तो बस जी आज की वीडियो यहीं पर हैंड करूंगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें सेयर करें तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ अब तक के लिए बाए बाए रादे रादे